Good morning students, welcome to Raj Malhotra IAS YouTube channel. There is just a month left for our UPSC 2023 prelims. आप सभी स्टूडेंट्स की CSAT और GS की I hope preparation बहुत अच्छे से चल रही होगी। आखिरी 30 दिन बाकी हैं। इन 30 दिनों में आपने ये चीज़ आज से ही ध्यान में रख लेनी है कि पिछले कुछ सालों से काफ़ी ही स्टूडेंट्स इस तरह के आगे आए हैं जिनका GS का एग्जाम बहुत अच्छा होता है, कट ऑफ भी क्लियर कर लेते हैं, लेकिन CSAT में 1/3 स्कोर करने से भी रह जाते हैं। तो आप उस लिस्ट में ना आए, इसलिए आपने GS definitely बहुत अच्छे से करनी है। मेंस में आपकी GS ही काम आएगी। GS के सारे कंपोनेंट्स अच्छे होने चाहिए आपके, लेकिन CSAT पर भी आपका अच्छे से कंट्रोल होना चाहिए। GS पर आप, CSAT पर आपकी कमांड अच्छी होनी चाहिए। CSAT में स्पेसिफिकली, मतलब अगर 3-4 साल की अगर हम बात करें, मैं लगातार YouTube सेशंस में आपको बताता जा रहा हूं कि पिछले 3-4 साल में यूपीएससी ने अपना थोड़ा सा CSAT का ट्रेंड चेंज किया है, मैथ्स के क्वेश्चंस की वेटेज बढ़ाई है। आउट ऑफ 80 अराउंड 35 टू 40 क्वेश्चंस, लाइक आधे के करीब आपका एग्जाम सिर्फ मैथ्स का ही पूछा जा रहा है। और मैथ्स की जो वेटेज बढ़ी है वो ऐसे नहीं कि यूनिफॉर्मली हर एक चैप्टर के एक एक दो दो ज्यादा क्वेश्चंस आने लग गए। आपके नंबर सिस्टम के क्वेश्चंस, आपके जो नंबर्स पर बेस्ड अंडरस्टैंडिंग है उस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस डिजाइन होते हैं। इस तरह के आपके कुछ मिसलेनियस क्वेश्चंस की वेटेज बढ़ी है, तो उनकी प्रैक्टिस लगातार हमने YouTube सेशंस पे की है, लंबे सेशंस, सेशंस भी लगाए हैं, वीकली Practice sessions भी आपके लग, आपके लगते गए हैं। और इसी के साथ साथ बाकी जो आपका सारा मैथ्स का सिलेबस है एक से लेकर आखिरी चैप्टर तक, उन चैप्टर्स में से भी आपके एक एक दो दो क्वेश्चंस डेफिनेटली देखे जाएंगे। इस तरह के आपके 35 से 38 क्वेश्चंस एग्जाम में देखे जाएंगे। आज से एक महीने बाद आपका एग्जाम है। आज के इस सेशन में हमने Average का एक क्वेश्चन डिस्कस करना है। Average का क्वेश्चन बेसिकली Average के सारे ही क्वेश्चंस, Average चैप्टर में जितने भी टाइप्स आपके बनते हैं उनमें हर एक टाइप आपका बेस्ड होता है कि आपकी Average पर अंडरस्टैंडिंग क्या है, आप Average का मतलब क्या समझते हैं। बच्चे Average का मतलब और कुछ नहीं होता। आपने स्कूल में Average निकाल लिया, आपने आपने स्कूल में चैप्टर भी किया है, अदरवाइज भी आपने काफी चीजों की Average निकाली होगी। Average को आपने इस तरह से पढ़ा है कि भाई जिन चीजों की Average निकालनी है उनको ऐड कर लीजिए, उनका सम ले लीजिए, और जितना जब सम ले लिया, जितनी चीजों की हमने Average निकालनी जिनको ऐड किया है उस नंबर से डिवाइड कर लीजिए, आपकी Average आ जाएगी। औसत जो निकालनी होती है, आपने क्रिकेट खेलते हुए लोगों को देखा है, क्रिकेट में हर एक प्लेयर की Average होती है। इनफैक्ट प्लेयर्स में बैट्समैन की अलग Average होती है, बॉलर्स की अलग से Average निकालते हैं, वो अलग फॉर्मूला होता है। लेकिन Average ओवरऑल निकालने का मतलब होता है सम ऑफ ऑल ऑब्जर्वेशंस, जो आपने स्कूल में फॉर्मूला पढ़ा था, divide by number of observations. ये आपने स्कूल में समझी। लेकिन आज जब हम CSAT की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आज हम किसी भी कंपटीशन एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं जिसमें MCQs आते हैं, मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आते हैं, उनमें हमने थोड़े से ट्रिक्स यूज करने होते हैं, शॉर्टकट्स यूज करने होते हैं, बिना सॉल्व किए ही क्वेश्चन को मतलब आंसर मार्क करना होता है। इस तरह की जब हमने अप्रोच रखनी होती है तो उसमें Average का मतलब वो जो फॉर्मूला है sum of all observations divide by number of observations, उसे छोड़कर आपने Average का मतलब समझना है। Average होता है इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन। और आपसे मैं उम्मीद लगाऊंगा कि आपको बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं होगी कि इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन कहां से बोल दिया। आपको पता है कि अगर किसी फैमिली में चार मेंबर्स हैं, A B C D, A की सैलरी है सात हजार रुपए, बी की सैलरी है दस हजार रुपए, सी की सैलरी सिर्फ पांच हजार रुपए है और डी की सैलरी चार हजार रुपए, छह हजार रुपए है। तो ए बी सी डी चारों मेंबर्स की एवरेज सैलरी क्या होगी? एवरेज सैलरी क्या होगी? आपके फॉर्मूले के हिसाब से चले तो सात हजार प्लस दस हजार प्लस पांच हजार प्लस छह हजार, छह हजार, सात और दस सत्रह और पांच बाईस और छह अट्ठाईस हजार, चारों की अट्ठाईस हजार हो गई। और हमने जो एवरेज निकालनी है वो एवरेज क्या आई? अट्ठाईस हजार बटे चार, क्योंकि चारों की एवरेज निकालनी है तो चार से डिवाइड कर देंगे, अट्ठाईस हजार बटे सात आपका आ गया फोर थाउजेंड रुपीज। इस तरह से क्लियर है आपको। लेकिन ये सॉरी सेवन थाउजेंड रुपीज, सेवन थाउजेंड आया क्या आपका बच्चे? सेवन थाउजेंड आया कि एक्चुअल में उनकी सैलरी अलग अलग थी, A B C D was earning their own salaries, उनकी सैलरीज की जो वैल्यूज थी अलग अलग थी। लेकिन एवरेज निकालने के बाद क्या हुआ कि एक्चुअल में तो अलग अलग थी, लेकिन एवरेज के बाद सभी को एक ही जगह पे लाके खड़ा कर दिया। किसी की सैलरी कम थी, किसी की ज्यादा थी, कोई नीचे था, कोई ऊपर था। तो एवरेज का मतलब सभी को समतल कर देना, सभी को एक ही प्लेन पे लाके खड़ा कर देना, वो होता है एवरेज। तो एवरेज क्या होता है? इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन, मतलब एक्चुअल वैल्यूज अलग अलग होंगी लेकिन एक्चुअल वैल्यूज का निचोड़ निकाल दिया, इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, तो वो उनकी एवरेज बन गई। तो एवरेज के बारे में जब आपने सिर्फ इतना ही लॉजिक समझ लिया तो आप क्वेश्चन देखें बच्चे, ये आपका स्टेट सिविल्स का क्वेश्चन है। एग्जामिनर कह रहा है six persons were there, they went to a hotel for taking their meals. Examiner is saying that there were six friends, they went to a hotel for having a dinner. Five of them, जो उनका बिल आया, five of them spent rupees thirty two each. उन छह में से जब बिल पे करना था तो पांच लोगों ने बत्तीस रुपए पे किए on their meals, while the sixth person spent rupees 80 more. Sixth person ने क्या स्पेंड किया? Rupees 80 more than the average expenditure of all the six persons. Rupees 80 more than the average expenditure, यानी कि जो टोटल बिल आया उसकी जो एवरेज निकलेगी, छह लोग हैं तो छह में डिवाइड करके जो एवरेज निकलेगी उस एवरेज से अस्सी रुपए ज्यादा पे किए सिर्फ सिक्स्थ पर्सन ने। तो एग्जामिनर पूछ रहे हैं find the total money spent by all the persons, तो छह के छह लोगों का बिल कितने रुपए का आया, उन्होंने कितना रुपए स्पेंड किए, ये हमारा क्वेश्चन है। तो बच्चे ये कुछ एवरेज है, मैं एवरेज को एवरेज लिख रहा हूं, ये एवरेज कुछ रुपए की है। अगर हमने छह के छह लोगों का टोटल बिल फाइंड करना है तो एवरेज इंटू सिक्स करके आंसर आ जाएगा, क्योंकि आपने बच्चे आज तक एवरेज कैसे निकाली है, sum of all observations divide by number of observations. यहां नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस सिक्स है, क्योंकि छह लोगों की एवरेज निकालनी है तो छह के छह का बिल डिवाइड बाय सिक्स करके एवरेज आ जाएगी। तो अगर आपने पूरा बिल निकालना है तो बिल क्या होगा आपका बच्चे, ये सिक्स इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो आपका सारा बिल आ जाएगा, सॉरी एवरेज इंटू सिक्स करके, तो आपका सम आ जाएगा और पूरा एक्सपेंडिचर आ जाएगा। एवरेज को अगर हम छह गुना कर देंगे तो बेसिकली एवरेज कुछ नंबर है। वो कह रहे हैं कि पांच लोगों ने तो बत्तीस रुपए स्पेंड किए। अब किसी स्टूडेंट ने ये कंफ्यूजन नहीं रखनी कि बत्तीस, पांच लोगों ने बत्तीस स्पेंड किए तो बत्तीस ही एवरेज है। बच्चे पांच लोगों ने एवरेज से कम एक्सपेंड किए, तभी सिक्स्थ पर्सन को, वो पांच है, ये सिक्स नहीं है, सिक्स्थ है, तभी सिक्स्थ पर्सन को एवरेज से अस्सी रुपए ज्यादा स्पेंड करने पड़े, क्योंकि एवरेज को मेंटेन रख ले, रखने के लिए एवरेज हमेशा मेंटेन रखनी होती है। अगर एक बंदा कुछ पैसे ज्यादा पे, पे कर रहा है, कुछ ज्यादा कंट्रीब्यूट कर रहा है, तो डेफिनेटली किसी ने कुछ कम कंट्रीब्यूट किया होगा। तो यहां तो वो कोई एक नहीं है, पांच के पांच लोग हैं, लोग हैं जिन्होंने कुछ कम, कम कंट्रीब्यूट किया, तो मतलब एवरेज से कम है बत्तीस और इसने एवरेज से अस्सी रुपए ज्यादा इन्वेस्ट किए, तो ये अस्सी ज्यादा है। तो बच्चे एवरेज को मेंटेन रखने के लिए जितना इसने ज्यादा इन्वेस्ट किया उतना इसने कम इन्वेस्ट किया होगा। यहां पर तो एक पर्सन है, यहां पांच पर्सन है, तो अगर एक, अगर एवरेज से हम अस्सी रुपए आगे जा रहे हैं तो एवरेज से अस्सी पीछे भी आना पड़ेगा। एवरेज से अगर हम अस्सी रुपए आगे जा रहे हैं तो एवरेज से अस्सी पीछे भी आना पड़ेगा, तभी एवरेज मेंटेन रहेगी। तो इट मींस जो पांच लोग हैं, सॉरी, जो पांच लोग हैं वो एवरेज से अस्सी पीछे हैं, लेकिन पांच के पांच तो एक जगह है, तो अस्सी कितना पीछे है, पांचों में इक्वली डिवाइड कर दीजिए, वो सोलह रुपए पीछे हैं, तो इसलिए वो अस्सी रुपए नहीं पीछे, वो पांच लोग अस्सी रुपए पीछे हैं, तो ईच पर्सन सोलह रुपए पीछे है। तो इट मींस आपकी एवरेज कितनी आ गई, एवरेज आ गई बत्तीस में सोलह ऐड कीजिए फोर्टी एट, और अगर एवरेज फोर्टी एट है तो सम आ जाएगा आपका forty eight into six, that is two eighty eight rupees का। तो उनका पूरा बिल आपका बनेगा सी ऑप्शन टू एटी एट रुपीज। तो ये बच्चे आपका सी सेट का मतलब स्टेट सिविल्स का क्वेश्चन है, यूपीएससी में एक्सपेक्टेड है, बिल्कुल ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। छह लोग खाना खाने गए, बिल आया, पांच ने बत्तीस रुपए पे किए, सिक्स्थ पर्सन ने एवरेज से अस्सी रुपए ज्यादा, बत्तीस से अस्सी नहीं, एवरेज से अस्सी ज्यादा। तो अगर एक पर्सन एवरेज से अस्सी ज्यादा तो बाकी पांच एवरेज से पीछे होंगे। कितना पीछे? एक पर्सन अस्सी ज्यादा तो पांच पर्सन भी अस्सी पीछे होंगे, लेकिन इक्वली पीछे है तो अस्सी बटे पांच हर एक सोलह पीछे होगा। तो एवरेज से सोलह पीछे बत्तीस है, तो एवरेज आ गई फोर्टी एट, फोर्टी एट एवरेज, छह लोगों का टोटल एक्सपेंडिचर forty eight into six, two eighty eight answer इस क्वेश्चन का। अगले सेशंस में मिलेंगे बच्चे अगले क्वेश्चंस के साथ, इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस हैं, आखिरी तीस दिन बाकी हैं, थोड़े सेशंस की भी वेटेज हम बढ़ाएंगे फ्रीक्वेंटली, थोड़े ज्यादा सेशंस लेंगे। अगले सेशन में मिलेंगे बच्चे, थैंक यू।